राम राम। आज हम श्रीमद् भगवद गीता के अध्याय छः Aatma Sanyama Yogo का श्लोक पैंतीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। श्री श्री का अर्थ हुआ श आधा, श शंकर जी वाला आधा है और र पूरी पर बड़ी ई की मात्रा। श्री भग दोनों अक्षर पूरे दोनों में अमिक्स करना है। भगवानु वाच च में अमिक्स किया। श्री भगवानुवाच। अ स के ऊपर जो बिंदी है शब्द में बीच वाले अक्षर पर है तो उसको आधा न नाक से सन। श य श य दोनों अक्षर पूरी दोनों में अमिक्स किया। शब्द पुराने के बाद य पे अनुस्वार आधा म असंशयम। स और श का ध्यान रखना है, संशय नहीं बोलना है, पहले स है और फिर श है। संशयम। म में अमिक्स करना है महाबाहो। पहला चरण फिर से असंशयम महाबाहो। दूसरा चरण म में अमिक्स करते हुए मनो दू के साथ आधा रद्दुर ने ग्र, ग्र का अर्थ हुआ ग आधा और र पूरा, जी आर ए। ह पूरा, शब्द पुराने के बाद ह पी अनुस्वार आधा म दुर्निग्रहम। च में अमिक्स करेंगे च, ल पूरे के साथ आधा म लम, चलम। सेकंड चरण फिर से मनो दुर्निग्रहम चलम। पहला और दूसरा चरण साथ में असंशयम महाबाहो मनो दुर्निग्रहम चलम। तीसरा चरण अ आधे भ के साथ या भ्या से और न में अमिक्स करेंगे अभ्यासेन, तू मात्रा छोटी लंबा नहीं खींचना। क पे औ की मात्रा कौ, कौ के साथ आधा न कौन ते और य में अमिक्स करेंगे कौन ते य। तीसरा चरण फिर से अभ्यासेन तु कौन्तेय। चौथा चरण वै, व पे आई की मात्रा वै, रा आधे ग के साथ ये, ये और न में अमिक्स करेंगे वैराग्येण। च में अमिक्स किया च, ग्री, ग्री का अर्थ हुआ ग आधा और नीचे जो मात्रा है वो है री से ऋषि की। देखिए यहाँ पर जो सेकंड चरण में निग्रहम था उसमें ग आधा और र की मात्रा थी और चौथे चरण में जो ग्री है उसमें ग आधा और री से ऋषि की मात्रा है। इनमें कंफ्यूज नहीं होना है, आपको वहाँ पर ग्र पढ़ना है और यहाँ पर ग्री पढ़ना है, जी आर आई। ग्री के साथ आधा ह घ्री और य में अमिक्स करेंगे घ्रियते। चौथा चरण फिर से वैराग्येण च गृह्यते। तीसरा और चौथा चरण साथ में अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। श्री भगवानुवाच असंशयं महाबाहो मनो दुर्निग्रहं चलम् अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। एक बार फिर से। श्री भगवानुवाच असंशयं महाबाहो मनो दुर्निग्रहं चलम् अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। देखिए, इससे पहले हमने देखा था कि मन की चंचलता को लेकर अर्जुन भगवान से प्रश्न करते हैं कि इस मन को जो कि चंचल है, प्रमाथी है, दृढ़ है अर्थात जिद्दी है और बलवान है, इस कारण इसकी गति को तो रोक पाना संभव ही नहीं है। जिस तरह से आकाश के स्थित वायु है उसको आप एक मुट्ठी में बंद कर कर नहीं रख सकते, उसी प्रकार इस मन को एक ध्येय की तरफ लगाना मुश्किल है। तो फिर जब मन स्थिर नहीं रहेगा तो ध्यान योग में समता यानी सिद्धि कैसे प्राप्त होगी? अर्जुन के इन प्रश्नों का उत्तर देते हुए भगवान मन के निग्रह को यानी मन को, मन की चंचलता को रोकने का उपाय बताते हैं। श्री भगवानुवाच यानी भगवान बोले, असंशयम, असंशयम यानी संशय रहित, मतलब जो तुम कह रहे हो वो पूर्णतया उचित है। महाबाहो, भगवान अर्जुन को संबोधित करते हुए बोल रहे हैं, हे महाबाहो, मनो यानी यह मन, दुर्निग्रहम, दुर्निग्रहम यानी इसका निग्रह करना बड़ा ही कठिन है। चलम, अब देखिए दुर्निग्रहम चलम यानी यह बड़ा चंचल है। जो बात अर्जुन ने बोली, भगवान अर्जुन की बात को सही सा बताते हुए बोलते हैं कि जो तुम कह रहे हो कि मन बड़ा चंचल है और इसका निग्रह करना कठिन है, ये बिल्कुल सही है। अभ्यासेन, अभ्यासेन यानी अभ्यास से, तू लेकिन कौन्तेय हे कुंती पुत्र अर्जुन, वैराग्येण यानी वैराग्य से, च और गृह्यते, गृह्यते का अर्थ यानी इसका मन का निग्रह किया जा सकता है। तो भगवान ने निग्रह करने के दो उपाय क्या बताए? अभ्यास और वैराग्य के द्वारा इसको निग्रह किया जा सकता है।
पूरा अर्थ निकला, श्री भगवान बोले, हे महाबाहो, ये मन बड़ा चंचल है और इसका निग्रह करना भी बड़ा कठिन है। यह तुम्हारा कहना बिल्कुल ठीक है, मतलब इसमें कोई भी संशय नहीं है, परंतु हे कुंती नंदन, अभ्यास और वैराग्य के द्वारा इसका निग्रह किया जा सकता है। अब अभ्यास क्या चीज़ होती है? अभ्यास हुआ कि मन को बार बार अपना ध्येय, अपना ध्येय क्या है? हमारा ध्येय परमात्मा की प्राप्ति है, उस तत्व की प्राप्ति है जो हमारे से संबंध रखती है। हमारा स्वरूप अविनाशी है और सुख का भंडार है और हम परमात्मा तत्व से एक ही कार्य है, एक है ना। जैसे ये शरीर संसार से एकता रखता है, वैसे ही हमारा स्वरूप परमात्मा से एकत्व रखता है। तो उस तत्व की पहचान करना, अपने ध्येय परमात्मा को पहचानना, ये हमारा ध्येय है। और मन को बार-बार अपने इस ध्येय अर्थात लक्ष्य में लगाने का नाम ही हो गया अभ्यास। लेकिन हाँ, एक बात ध्यान रखनी है कि अभ्यास आज हुआ और कल नहीं हुआ, ये नहीं होता। अभ्यास को हमको प्रतिदिन करना है, क्योंकि अभ्यास की सिद्धि समय लगाने पर ही हो सकती है। अब अभ्यास करने के लिए अपने को पहले भी अपने पिछले श्लोकों में भी आ रखा है कि अपना मन जहाँ जहाँ पे भी जा रहा है वहाँ वहाँ पर हम ये सोचें कि ये परमात्मा की तरफ ही जा रहा है। या फिर जो अपन एक समय लगाने वाली बात कि जिस तरह से महाराज जी ने हमको बताया कि मन को अभ्यास के द्वारा नियंत्रित अर्थात निग्रह करने के लिए हम कोई भी माला को मन से आ, उसमें अंदर काउंटिंग करते रहें और जब जैसे काउंटिंग अगर छूट जाती है तो वापस स्टार्टिंग वन से करें। तो ये एक अपन ने मन को नियंत्रित या निग्रह करने का कार्य देखा। अब दूसरा बताया वैराग्य। तो अभ्यास जो अपन कर रहे हैं मन को बार-बार परमात्मा में लगाने का काम, उसकी सहायता के लिए हमको वैराग्य की भी ज़रूरत है। वैराग्य का मतलब क्या हुआ कि संसार के जो सुख भोग दिख रहे हैं इन सब से हमारा जितना राग हटेगा, जितना आसक्ति मन हटेगा, उतना ही हमारा मन परमात्मा की तरफ आकर्षित होगा। तो इसलिए इन दो के द्वारा मन को निग्रह किया जा सकता है। पहला तो अभ्यास कि मन को बार-बार अपने ध्येय में लगाया जाए, जैसे ही वो संसार की तरफ जाता है उसको वहाँ से हटाकर अपने परमात्मा तत्व की तरफ खींचना। और दूसरी चीज़ वैराग्येण कि इस संसार के विषय भोगों को तुच्छ मानकर केवल इसको वहीं पर ही छोड़ देना। जैसे कि हमें दिख रहा है कि ये सब कुछ अच्छा है, लेकिन उसके बाद में भी कि ये सब कुछ नश्वर है, ये शरीर संसार सब कुछ नष्ट होने वाला है, ये बात सोचकर अपने विवेक को मुख्यता देकर फिर से अपने अभ्यास की तरफ लगकर हम मन को निग्रह कर सकते हैं। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।